हेलो my dear friends, स्वागत है आपके अपने चैनल study IQ premium में। आज हम देखने वाले हैं 24/11/2021 को जो एग्जाम हुआ था फर्स्ट शिफ्ट का, उसके हिंदी के क्वेश्चन आज हम देखने वाले हैं SSC GD के, और ये आपके आने वाले अपकमिंग एग्जाम SSC GD के लिए महत्वपूर्ण रहेंगे। तो सीरीज़ को आप ज़रूर देखें और अंत तक वीडियो को ज़रूर देखें। प्लेलिस्ट आपकी बनी हुई है सभी वीडियो की, वहाँ से जाकर के आप सभी वीडियो को वॉच कर सकते हैं। तो चलिए शुरू कर लेते हैं, लेते हैं पहला क्वेश्चन। क्वेश्चन है आपके सामने, जो केंद्र की ओर उन्मुख होता हो। वाक्य के लिए एक शब्द आपको यहाँ पे बताना है, जो केंद्र की ओर उन्मुख होता हो। तो इसका देखिए क्या हो जाएगा, बिल्कुल देखिए ए ऑप्शन नहीं होगा, केंद्राभिसारी। देखिए केंद्र भिसारी एकदम राइट आंसर हो जाएगा इसका, बी ऑप्शन। ठीक है, क्या हो जाएगा, बी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा, केंद्र भिसारी। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन है अगला, देखिए आपके सामने यहाँ पे ये वाक्य है पूरा आपका, इसमें खंडों में ये बटा हुआ है। त्रुटि आपको बतानी है इसमें कहाँ पे है, अगर नहीं है तो नहीं वाला ऑप्शन आपको टिक करना है, जो कि फोर्थ नंबर है। ठीक है, चलिए देख लेते हैं। वैसा ही उच्चारण हमें, देखिए वैसा ही उच्चारण हमें हिंदी में भी करनी चाहिए। देखिए करनी चाहिए, ये सीधा सीधा आपको गलत लग रहा है यहाँ पे। ठीक है, तो 77 में देखिए क्या हो जाएगा, बिल्कुल देखिए थर्ड नंबर ये ऑप्शन है, तो थर्ड नंबर आपका फर्स्ट में दिया हुआ है, तो ए ऑप्शन ही इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, ए ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन है आपके सामने, मनोरथ किसका पर्यायवाची है। यहाँ पे आपको पर्यायवाची बताना है मनोरथ का। तो देखिए क्या हो जाएगा 78 का, पहले अपना आंसर टिक कर लिया करें, उसके बाद आप मैच कर लिया करें आंसर। ठीक है, इससे आपकी प्रैक्टिस भी हो जाएगी। चलिए तो देखिए लालच नहीं होगा मनोरथ का, वासना भी नहीं होगा, कामना हो जाएगा। ठीक है, सी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। मनोरथ का क्या हो जाएगा, कामना पर्यायवाची इसका हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन है देखिए त्रुटि से संबंधित है, वाक्य में त्रुटि आपको बतानी है। इस प्रकरण में उसके साथ उचित न्याय किया जाएगा। इस प्रकरण में उसके साथ उचित न्याय किया जाएगा, कहाँ पे गलती है इसमें ये आपको बताना है। तो देखिए उचित न्याय ये जो है आपका गलत है। ठीक है, डी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। डी ऑप्शन ये जो यहाँ पे लिखा हुआ है उचित, ठीक है, तो ये आपका गलत लिखा हुआ है, इसको आप देखेंगे तो डी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 79 का। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन है देखिए आपके सामने, यहाँ पे क्या करना है, प्रस्तावित करना है वाक्य को। ठीक है, किसके साथ में, ये जो अंडरलाइन किया वाक्य है इसमें, इसके साथ में इनमें से किसी ऑप्शन को यहाँ पे रखना है और ये वाक्य को पूरा करना है। ये वाक्य जो यहाँ पे दिया हुआ है ये गलत है। ठीक है, तो सही को आपको यहाँ पे लिखना है। तो देख लेते हैं, मैं निश्चय रूप से नहीं कह सकता कि वह कब आएगा। तो देखिए इस स्थान पर क्या हम रख सकते हैं जिससे ये वाक्य पूरा हो जाए। तो देखिए इसका राइट आंसर जाएगा, बिल्कुल देखिए इसको भी नहीं रख पाएंगे, इसको भी नहीं, ये भी नहीं बैठेगा। निश्चित रूप से, देखिए निश्चित रूप से नहीं कह सकता, देखिए ये एकदम करेक्ट है। ठीक है, डी ऑप्शन में निश्चित रूप से नहीं कह सकता कि वह कब जाएगा, तो डी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा।
चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन है देखिए, मनोरंजन भी जीवन के लिए उतना ही डैश है जितना अध्ययन। तो क्या हो जाएगा? प्रतिबंधित, शानदार, अनावश्यक या आवश्यक। तो देखिए 81 का क्या हो जाएगा? बिल्कुल सभी को पता हुआ, मनोरंजन भी जीवन के लिए उतना ही आवश्यक है जितना अध्ययन। तो डी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, डी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो गया। चलिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन है देखिए सही वर्तनी से संबंधित है। षष्ठ यहाँ पे लिखा हुआ है, सही षष्ठ जो लिखा हुआ है वो आपको बताना है 82 में। तो देखिए जब आप फर्स्ट ऑप्शन ही देखेंगे यही आपका एकदम करेक्ट लिखा हुआ है, ठीक है, ये तीनों गलत लिखे हुए हैं, तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा ये ऑप्शन। चलिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन इसमें पूछा है प्रस्तावित करने के लिए, ठीक है। देखिए प्रस्तावित करना है, ये अंडरलाइन किया हुआ वाक्य है इसके साथ में, ठीक है। मैं दो घंटे से आपकी प्रतीक्षा देख रहा हूँ, देख रहा हूँ या कर रहा हूँ, देखिए इसमें क्या होना चाहिए। तो देखिए 83 में अगर आप देखेंगे, बिल्कुल देखिए गुन रहा हूँ ये भी नहीं होगा, खा रहा हूँ ये भी नहीं होगा, कर रहा हूँ, ठीक है, सी ऑप्शन मैंने बोला था कर रहा हूँ यहाँ पे सही हो जाएगा, ठीक है। तो मैं दो घंटे से आपकी प्रतीक्षा कर रहा हूँ, इस ऑप्शन को अगर हम यहाँ पे रख देंगे तो ये आपका सही हो जाएगा, बिल्कुल सी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो गया। अगला क्वेश्चन है त्रुटि से संबंधित है, आगामी सोमवार से परीक्षा शुरू होगी। देखिए आगामी परीक्षा सोमवार से परीक्षा शुरू होगी, तो यहाँ पे 84 में देखिए क्या हो जाएगा, ये जो आगामी है ये यहाँ पे गलत है, ठीक है, ये गलत प्रतीत हो रहा है, तो बी ऑप्शन ही इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि ये गलत है यहाँ पे, ठीक है। आने वाला कल हो सकता था, यहाँ पे आराम से लिख सकते आने वाले सोमवार से परीक्षा शुरू होगी, ठीक है, बिल्कुल ये भी हम लिख सकते थे, लेकिन ये आगामी इसमें सही नहीं बैठता है। चलिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन है देखिए पो बारे होना, पो बारे होना मुहावरे का अर्थ आपको बताना है, घमंड करना, खूब लाभ होना, बहुत नुकसान होना या आश्चर्यचकित होना। तो देखिए पो बारे होना मतलब 85 का राइट आंसर जाएगा, बिल्कुल अत्यधिक लाभ होना या खूब लाभ होना, ठीक है, बी ऑप्शन, बी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन है आपके सामने संकीर्ण, संकीर्ण का यहाँ पे विलोम आपको बताना है, संकीर्ण का विलोम यहाँ पे बताना है 86 में आपको। तो देखिए विस्तीर्ण, ठीक है, फैला हुआ क्या हो जाएगा, संकीर्ण मतलब संकोच, संकोच जो वस्तु हो जिनके बीच में कम गैप हो उसके लिए बोलते हैं संकीर्ण, विस्तीर्ण मतलब फैला हुआ है, ठीक है, बिल्कुल। चलिए आगे देखेंगे, अगला क्वेश्चन है, देखिए क्वेश्चन है रिक्त, रिक्त का यहाँ पे विलोम आपको बताना है। देखिए रिक्त मतलब खाली स्थान हो गया, ठीक है, रिक्त का मतलब खाली स्थान हो गया, तो 87 में देखिए अपूर्ण ये तो नहीं होगा, पूर्ण हो जाएगा, ठीक है, भरा हुआ मतलब बी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा, रिक्त मतलब खाली, पूर्ण मतलब भरा हुआ, बी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो गया। चलिए अगला क्वेश्चन, ऐसे भी आप जोड़ करके आसानी से किसी प्रश्न का आंसर दे सकते हैं, ठीक है, थोड़ा आसान हो जाता है किसी तर्ज से जोड़ने के बाद उसको, ठीक है। चलिए खूब लड़ी मर्दानी वो तो डैश थी, तो क्या थी वो?
बिल्कुल 88 का क्या हो जाएगा, बिल्कुल देखिए अनुसुईया नहीं होगी, ये हो जाएगा, ठीक है, सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी, तो ये आपका पूर्ण हो जाएगा सी ऑप्शन डालने से। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन है देखिए आपके नाम है सही वर्तनी से संबंधित है, ठीक है, सही वर्तनी आपको बतानी है यहाँ पे 89 में। पारस्परिक यहाँ पे लिखा हुआ है, तो ये आपको बताना है कि पारस्परिक यहाँ पे कौन सा सही लिखा हुआ है। तो देखिए जब आप देखेंगे बी ए ऑप्शन नहीं होगा, देखिए बी ऑप्शन में आपका राइट आंसर है, ठीक है, ये बिल्कुल इसी प्रकार से आपका लिखा जाता है, ठीक है, पारस्परिक, ठीक है, बिल्कुल आप ध्यान रखेंगे। चलिए आगे देख लेते हैं। आगे है देखिए मृग जैसी आंखों वाली स्त्री, यहाँ पे देखिए क्या बताना है आपको, वाक्य के लिए एक शब्द यहाँ पे बताना है। मृग जैसी आंखों वाली स्त्री के लिए आप एक शब्द में क्या कहेंगे। देखिए हिरण चिचू नहीं कहेंगे, मृग भी नहीं कहेंगे, मृगनयनी, ठीक है, क्या कहेंगे, मृगनयनी, मतलब मृग के समान आंखों वाली स्त्री जो है उसके लिए आप कहेंगे, सी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे 91, मुर्गा सुबह सुबह डैश देता है, क्या देता है, टरटराता है, नहीं बिल्कुल नहीं होगा, दहाड़ता है ये भी नहीं होगा, बिल्कुल देखिए ये कुकुड़कू ये भी नहीं होगा, देखिए बाघ बोलते हैं उसके लिए, ठीक है, क्या बोलते हैं, बांग, क्या देता है, बांग देता है, कुकुड़कू के साथ नहीं जाएंगे इसमें, ठीक है, बांग देता है। मुर्गा क्या देता है, मुर्गा सुबह सुबह बांग देता है, ठीक है, 91 का डी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, इतिहास का जानकार वाक्यांश के लिए एक शब्द आपको बताना है। इतिहास के जानकार के लिए आप एक शब्द में क्या बोलेंगे, ऐतिहासिक, पुरातात्विक या प्रातिहासिक या ऐतिहासिकज्ञ। तो देखिए सभी को पता होगा क्या बोलेंगे उसके लिए, ऐतिहासिकज्ञ, ठीक है, जिसको इतिहास का ज्ञान हो, ठीक है, बिल्कुल डी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, हवा से बातें करने वाला, मुहावरे का अर्थ आपको बताना है। हवा से बातें करने वाला, अकेले रहना बिल्कुल भी नहीं होगा, तेज गति से चलना, बिल्कुल देखिए ये बिल्कुल सही बैठता है इसमें, हवा से बातें करना मतलब तेज गति से चलना, बी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन है देखिए आपके सामने, ये पूछा गया था अपने परिवार की गरिमा का ध्यान रखना, देखिए ये यहाँ पे गलत है, ठीक है, ये प्रस्तावित करना है आपको सही के साथ में। तो देखिए इसमें क्या हो जाएगा 94 में, बिल्कुल देखिए ए ऑप्शन ही इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसको अगर इसके स्थान पर हम डाल देंगे ना तो ये वाक्य आराम से एकदम सही प्रकार से पूर्ण हो जाएगा। देखिए अपने परिवार की किसी बदलाव की आवश्यकता नहीं है, तो देखिए इस वाक्य को डालने की ज़रूरत ही नहीं है क्योंकि इसमें कोई बदलाव की ज़रूरत ही नहीं है। जब आप इस वाक्य को पूरा पढ़ेंगे, देखिए मैंने देखा नहीं था शुरुआत में, आपने परिवार की, देखिए अपने परिवार की गरिमा का ध्यान रखना, देखिए बिल्कुल अपने परिवार की गरिमा का ध्यान रखना, बिल्कुल एकदम सही सही, इसमें कोई भी ऐसा नहीं, नहीं लग रहा है कि कहीं पे त्रुटि है, तो ये ए ऑप्शन जो है इसका किसी बदलाव की आवश्यकता नहीं है, ऐसे भी क्वेश्चन आपको देखने को मिल सकता है, ठीक है, तो ए ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, सोना, देखिए सोना का यहाँ पे समानार्थी आपको बताना है। ललाम, रत्नाकर, कलंत्र और हिरण्य यहाँ पे लिखा हुआ है। तो देखिए 95 का सभी को पता होगा हिरण्य, ठीक है, क्या हो जाएगा? सोने का डी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, बिल्कुल। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन है देखिए पैराग्राफ से संबंधित है, 96, 96 आपका पैराग्राफ से संबंधित है, इसको देख लेते हैं। यहाँ पे क्या आ जाएगा, देखिए जैसा ज्ञान का संशोधन और परिसंकार विज्ञान के डैश द्वारा होता है। तो देखिए 96 में क्या आ जाएगा? उद्योग, ठीक है, उद्योग के द्वारा होता है। ए ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 96 का। देखिए 96 का ए नहीं होगा बच्चों, ठीक है, इसमें प्रयोग होना चाहिए था, प्रयोग इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है, प्रयोग, क्योंकि यहाँ पे देखिए विज्ञान का है, इसमें उद्योग नहीं आएगा। जैसा ज्ञान का संशोधन और परिष्कार विज्ञान के प्रयोग के द्वारा होता है, ठीक है, तो बी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन है इसमें 97 और इसमें भरना है सेकंड में आपको, ठीक है, यहाँ पे उसी प्रकार मनुष्य के स्वभाव का, देखिए यहाँ पे 97 में का डैश कलाओं के द्वारा किया जाता है। तो देखिए 97 में क्या हो जाएगा? बिल्कुल देखिए परिष्कार, ठीक है, क्या हो जाएगा? बी ऑप्शन, बी ऑप्शन स्वभाव का परिष्कार कलाओं के द्वारा किया जाता है, ठीक है, तो बी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन है 98 और इसमें भरना है आपको थर्ड नंबर में। देखिए यहाँ पे क्या आ जाएगा? मनुष्य की मानसिक, ठीक है, बिल्कुल ए ऑप्शन हो जाएगा, मानसिक शक्तियाँ बढ़ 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 तो बहुत गई हैं। देखिए शक्तियाँ बढ़ तो बहुत गई हैं, तो ये आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन। अगला क्वेश्चन देखेंगे 99 और इसमें भरना है आपको फोर्थ नंबर पे, लेकिन कलाओं की यहाँ पे क्या आएगा? देखिए उपेक्षा, ठीक है, कलाओं की उपेक्षा, ए ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे देख लेते हैं 100 और 100 में देखिए क्या आएगा यहाँ पे, इसमें देखिए आ जाएगा मनुष्य के चारों ओर से अपनी ही डैश का शिकार हो रहा है, जड़ता, जड़ता का शिकार हो रहा है, डी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, क्या हो जाएगा? जड़ता। सचमुच ही आज का मनुष्य चारों ओर से अपनी ही जड़ता का शिकार हो रहा है, ठीक है, बिल्कुल डी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और ये थे आज के हमारे 25 क्वेश्चन जो कि पूछे गए थे आपके 24/11/2021 के फर्स्ट शिफ्ट में, ठीक है।
बिल्कुल फर्स्ट शिफ्ट के क्वेश्चन है हिंदी के सभी के सभी। तो आपको क्लास कैसी लगी आप ज़रूर बताएं। आने वाली वीडियो को पाने के लिए आप हमारे चैनल के साथ ज़रूर जुड़ जाएं, बेल आइकन को ज़रूर दबा लें जिससे कोई भी वीडियो आपसे ना छूटे। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।